उत्तर प्रदेश के मुजफर नगर जनपत की मीरापूर विधान सभाक शेतर स्थित शुक्र तीरत नगरी में शनिवार को सूबे के एक मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य पहुँचे थी जहां उन्होंने ग्राम चौपाल में हिस्सा लेते हुए जनता को मंच से संबो रहुल गांधी गेर जिम्मिदार नेता बैठे हुए हैं, वह प्रधानमंत्री जी को गली नहीं देते वर देश की 140 करोर जनता को गाली देने का काम करते हैं। केशव प्रसाद मौर्या ने कहा कि रहुल गांधी जी कहते हैं कि अगर मैं प्रधान मंत्री बन जाओंगा तो ऐसी मशीन ला दोंगा जिसमें एक तरफ से आलू डालूंगा तो दूसरी तरफ से सोना निकलेगा और अगर अखिलेश यादब जी को कुछ कहो तो रहुल जी को दर्ध होता है और रहुल जी को कुछ कहो तो अखिलेश जी को दर्ध होता है ये दर्ध उन्हें क्यों होता है। मुजफर नगर जनपद की मीरापूर विधान सभा सीट सहित 10 सीटों पर होने वाले उप्चुनाव को लेकर उप्मुख्य मंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि भारतिय जनता पार्टी गटबंधन के साथ मिलकर सभी 10 सीट जीते इस लक्षय को लेकर हम काम कर रहे हैं मन से बोलते हुए जहां डप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि हमारे देश की 3 करोर गरीब महिलाएं लगपती बीवी बन जाये ये संकल्पी किसके मन में आया आधर्निय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी के मन में आया 3 करोर लगपती बीवी जब हमारे देश में बन जाएंगी तो आप समझ सकते हैं हमारा देश किस मजबूती के साथ विकास की पत पर आगे बढ़ेगा परिवार आगे बढ़ेगा अभी में यहां बहुत सारी लागप्रद योजनाएं हैं सरकार की उसकी बहनों को और किसानों को समर्पित करने का काम करेंगे लेकिन आप ये सारा अवलोकन करेंगी तो आपको ध्यान मैं आएगा कि यह भारतिय जनता पार्टी है जो सबका साथ सबका विकास है भारतिय जंता पार्टी है तो भारतिय जंता पार्टी के ऊपर भविश्य है हमारे नौजवान हो चाहे किसान हो चाहे माताएं बहने हो हम मैं सब के लिए कहता आज हमारे डबल इंजन की सरकार लगातार एक से एक बड़े काम कर रही है और आगे भी करेंगे हमें प परकार बनाने का रास्ता साफ होगा। परकार नेता शायद विपक्ष के भारत के इतिहास में कुरसी पर बैठा हो वो प्रधान मंत्री जी को गाली नहीं। के अनियाई हैं उनकी मनसूबाः पूरे नहीं होने देंगे उन्होंने कहा। आरक्षन खत्म कर देंगे हमारे मोधी जी ने कहा आरक्षन हमारे रहते मोधी जी के जिंदा रहते कोई माई का लाल खत्म नहीं कर सकता लेकिन दुषप्रचार करने वाले ऐसा दुषप्रचार किया और गुमराह करने का का काम किया और हमारे मत्दाताओं को ब्रमित करने में वह काम्याब हो गए लेकिन मैं धन्यवाद बोलता हूल देश और प्रदेश की जनता को उनकी तमाम साजश के बाद माननिय मोदी जी के नेत्रित्व हमारी सरकार बनी उनके बयानों कि अगर चर्चा करू राहूल गांधी जी तो यहां तक कहते हैं कि मैं एक ऐसी मशीन लाद दोंगा अगर प्रधान मंतरी बन जाओंगा एक तरफ से आलू डालूँगा दूसरी तरफ से क्या निकलेगा सोना निकलेगा अखिलेश यादव जी क्या कहते हैं हालांकि अखिलेश यादव जी तो उनके साथ ही हो गए अखिलेश जी को कुछ कहो तो राहुल जी को बहुत दर्ध होता है और राहुल जी को कुछ कहो तो अखिलेश जी को बहुत दर्ध होता है ये दर्ध क्यूं होता है अगर उत्तर प्रदेश में कोई हमारी बहन बेटी के साथ अप्राथ करे क्या उसे ख्षमा करना चाहिए क्या कोई किसी की हत्या करे उसे माफ करना चाहिए क्या कोई जमीन पर कबजा करे क्या उसके खिलाफ कारवाई नहीं होनी चाहिए क्या इस देश और प्रदेश के अंदर जिस संस्कृत उन लोगों को पनपने का काम किया था वह बहुत घटिया था आज यहां ग्राम चौपाल में आया हूँ ये भारतिय जंता पार्टी की सरकार है और भारतिय जंता पार्टी गटबंधन की सरकार आपके द्वार पर ख़़ी है चौपाल क्यों है सरकार आपके द्वार पर ख़़ी है आपकी समस्या आपके पासा करके समाधान के लिए आपकी समस्या लेकर कोई लखनव जाना चाहे दिली जाना चाहे आपका स्वागत है लेकिन आपकी समस्या आपके गाउं में आपकी चौपाल में आपकी समस्या का लेकर जाएगा उत्तर प्रदेश की 10 सीटों पर चुनाव हो रहे हैं उसमें से अधिकांज सीटे भारतिय जंता पार्टी गटबंधन जीतेगा यह मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ। तो वही मीडिया से बात करते हुए केशव प्रसाद मौर्या ने कहा कि जो 10 विधान सभा के उपचुनाव होने वाले हैं भारतिय जंता पार्टी गूट से लेकर विधान सभा तक मजबूती से तयारी कर रही है हां गटबंधन के साथ मिलकर कि सभी 10 सीटे जीते हैं इस कर रहे हैं वैसे भी समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के गटबंधन से लोगों का विश्वास समाप्त हो गया है और सपा को ही लोग समाप्तवादी पार्टी बनाना चाहते हैं वो कभी-कभी बिल्ली के भाग से भी चीका तूट जाता है और उनकी जूट पर खरे नहीं उत्रे जनता उनकी असलियत समझ गई है इसे सपा हो या कॉंग्रेस हो उनको आप सबक सिखाने के लिए लोग तैयार है देखिए आप जिम्मिदार पत्रकार हो नाम नहीं मैं जानता लेकिन गैंगरीव जैसी गिनोनी घटना होती है ऐसे आरोपियों को अगर स संरक्षन देने का काम करते हैं चाहे वह योध्या का मामला हो चाहे उनकी संसद्यक शेत्र का मामला हो और प्रदेश में चाहे और कहीं अन्यका मामला हो वह तो अपराधियों की संरक्षक बन करके साबित हुए हैं और वह जाच चल रही है कोर्ट में मामला है ऐसे अपराध भाजपा जीतेगी सहयोगी लरेंगे सहयोगी जीतेंगे मैं उसे बयान को ना देखा हूँ ना उसे पर कोई टिपनी जहां बवाल होगा पुलिस है कारवाई करेगी समाथ ओ गया है और सपा को ही लोग समाथ वाधी बना लाता है लेकिन सर चोविज में उन्होंने काफी सीटी जीते हैं वो कभी कभी बिल्ली के भाग से भी छीका टूट जाता है और जूट की बोल करके लोगों को गुबराह करके जो राप्त किये उस पर वो खरे नहीं उतरे जनता उनकी समझ गई है इसे सपा हो या कांग्रेस हो उनको सबक सिखाने के लिए लोग तयार है सब्सक्राइब करेंगे जिम्मेदार पत्रकार हो नाम नहीं मैं जानता लेकिन जब गैंग्रेप जैसी घंणा होती है और ऐसे आरोपियों को अगर समाजवाधी पार्टी के मुखिया सरी अखलेस यादोजी संदच्चर देने का काम करते हैं चाहे वह अयुद्या का मामला हो और चाहे प्रदेश में आने कहीं अस्तान का मामला हो तो वह तो अपराधियों के संदच्चक बन करके साबित हुए हैं और वह जांच चल नहीं है उसके कोट में मामला है आएसे अपराधी बच नहीं सकते हैं जिसको लेगा प्रकार को लेगा बाजबा दक में से कितनी सीटों पर लड़ने जारी है यह तो पार्टी तहीं करेगी जहां विभात्पा लड़ेगी बाद्पा जीतेगी जहां अबहात्म बाद्पा वात्म नहीं से कितनी सीटों परकार को लेगा जिसको लेगा लड़ेगी जहां पर स्कत्र को लेगा डिए़ने जहां पर लड़ेगी जहां हां हां।